ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। कि वीडियो तुला यानी कि लिब्रा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वीडियो है जनवरी 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा जाएगा जनवरी का महीना तुला के लिए? मेरा मासिक राशिफल जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताता हूँ जिसके करने से महीने की सकारात्मकता की वृद्धि अवश्य होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि तुला है, दोनों के लिए ही यही राशिफल होता है, अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। कहाँ से ज़्यादा सटीकता बैठती है? मेरे हिसाब से यदि आप अपनी लग्न राशि से देखते हैं सटीकता ज़्यादा बैठेगी। जिनको नहीं पता अपनी लग्न राशि, वो चंद्र राशि से अवश्य ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल। शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। सबसे पहले लग्न भाव को ही देखेंगे। लग्न पर गुरु की दृष्टि रहेगी और गुरु जनवरी से ही मार्गी हो जाएंगे। तो ये स्पष्ट बताता है कि ये महीना कहीं ना कहीं जीवन में आ रहे विघ्न, जीवन में आ रही मुश्किलें, जीवन में आ रहे डिलेज, जो कार्य आपके बहुत विलंबित हो रहे थे, उन सब में आपको कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। गुरु आपके लिए तीसरे घर के स्वामी है, जो उपचय स्थान है, जो जीवन की यात्रा को भी दर्शाते हैं और यात्रा को भी दर्शाते हैं। यानी कि इस पूरे महीने आपको यात्रा भी करने का मौका मिलेगा और आपके जीवन की यात्रा भी आगे बढ़ेगी। गुरु स्वयं, उनको गुरु की उपाधि इसलिए दी गई है क्योंकि वो आशीर्वाद देते हैं। तो गुरु की दृष्टि लग्न पर अपने आप में एक बहुत अच्छी चीज़ होती है, क्योंकि वक्री चल रहे थे, अब मार्गी हो गए हैं, तो कई जो कार्यों में डिले हो रहे थे वो आपके पूर्ण होना शुरू हो जाएंगे, पूर्णता की तरफ आपका जीवन जाएगा। बृहस्पति आपके छठे घर के भी स्वामी हैं, जो भी अपने आप में उपचय स्थान है। तो ये स्पष्ट बता रहा है कि गुरु का मार्गी प्रभाव आपके जीवन को आगे अवश्य लेकर जाएगा। और किसी ग्रह का डायरेक्ट इंपैक्ट लग्न पर नहीं रहेगा, तो बाकी ग्रहों की स्थिति पर भी नजर डालते हैं। सबसे पहले शुक्र की शुक्र पर ही नजर डालेंगे। शुक्र 18 तारीख तक आपके धन स्थान में रहेंगे, तो लग्न के स्वामी धन भाव में, यानी कि धन प्राप्ति के योग तो आपके इस महीने बहुत अच्छे प्रकार से बन रहे हैं। ओवरऑल ये महीना आपको शुभता की तरफ ही लेकर जाएगा। मंगल सूर्य की युति तीसरे घर में, जो अपने आप में दोनों अग्नि तत्व के ग्रह हैं, और तीसरा भाव जैसा मैं बता चुका हूं कई बार उपचय स्थान है, ट्रांसफॉर्मेशन का भाव है और स्किल्स का भाव है। तो कुछ नया सीखने के लिए, कुछ ऐसा सीखने के लिए जो आपके जीवन में छोटे मोटे बदलाव लेकर आ सकता है, ये महीना कहीं ना कहीं बहुत अच्छा, बहुत श्रेष्ठ, बहुत शुभ दिख रहा है। आ, इस महीने अवश्य कुछ राशि परिवर्तन होंगे, तो उन राशि परिवर्तनों की बात कर लेते हैं। <clears throat> सबसे पहला जो राशि परिवर्तन होगा इस महीने वो होगा बुध का। वो 7 जनवरी को आपके तीसरे भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे और मंगल और सूर्य के साथ उनकी युति बनेगी।
अब देखिए, इस महीने तीसरा भाव आपका बहुत एक्टिव होने वाला है। तो तीसरा भाव जीवन की यात्रा को आगे लेके जाता है, साहस का है, पराक्रम का है। मंगल ऑलरेडी थे वहां पर, सूर्य हैं और बुध भी आ जाएंगे, यानी कि साहस की तो कोई कमी इस महीने नहीं रहने वाली। बुध क्योंकि आपके लिए बारहवें घर के स्वामी है, तीसरे घर में है, तो विदेश यात्रा के योग बनते हैं। और बुध आपके भाग्य स्थान के स्वामी है, तीसरे घर में, यानी कि साहस, पराक्रम, एफर्ट्स को भाग्य का साथ भी मिलेगा। बुध यहाँ से मिलकर भाग्य स्थान को भी देखेंगे जो उनकी खुद की राशि है, यानी कि भाग्य का साथ इस महीने अवश्य आपको प्राप्त होने वाला है। अच्छी चीज़ दिख रही है। आ, इस महीने एक और राशि परिवर्तन होगा, वो होगा सूर्य महाराज का। और सूर्य <clears throat> 15 जनवरी को मकर संक्रांति के दिन आपके चौथे घर में प्रवेश कर जाएंगे, मकरस्थ हो जाएंगे, इसलिए इस दिन को मकर संक्रांति कहते हैं। उत्तरायण जो एक आयन बल है सूर्य का, वो यहाँ से उनका बढ़ना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पे देखा जाए तो सूर्य आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं और चौथे घर में होंगे, यानी कि घर में पैसा आएगा, घर वालों की पेमेंट या उनकी इनकम में वृद्धि होगी। लेकिन सूर्य का चौथे घर में आना माता जी की सेहत के लिए अच्छा नहीं होता और घर में भी एक इमोशनल विड्रॉल हो जाता है, यानी कि घर में लड़ाई झगड़े तो होते ही हैं, एक इमोशनल विड्रॉल हो जाता है, यानी कि इमोशनल अटैचमेंट की कमी हो जाती है। तो फैमिली लाइफ पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। लेकिन क्योंकि लाभ स्थान के स्वामी है, चौथे घर में है, तो घर में पैसा अवश्य आएगा। और सूर्य दसवें घर को देखेंगे जो करियर का स्थान है, लाभेश केंद्र में बैठकर दसवें भाव को देख रहे हैं, यानी कि कार्यक्षेत्र में पैसा आपका अवश्य बढ़ेगा। तो ये भी एक अच्छी चीज़ यहाँ पर दिख रही है। इसके साथ ही एक और राशि परिवर्तन होगा इस महीने, वो होगा 18 जनवरी को, जब शुक्र अपना राशि परिवर्तन करेंगे और तीसरे भाव में आ जाएंगे। शुक्र सभी के लिए महत्वपूर्ण है, आपके लिए और भी महत्वपूर्ण है क्योंकि लग्नेश है, तो उनका तीसरे घर में आना यानी कि आ, बहुत कुछ जो बहुत लंबे अरसे से करना चाह रहे थे लेकिन नहीं कर पा रहे थे, ये वो समय है जब लग्नेश तीसरे घर में होंगे तो आपको वो करने का अवसर प्राप्त होगा। इसके साथ ही आ, शुक्र आपके अष्टमेश भी हैं और यहाँ पर मंगल के साथ उनकी होती है, बुध के साथ होती है। मंगल आपके सप्तम के स्वामी है और धनस्थान के स्वामी है, और बुध आपके बारहवें घर के स्वामी है और नवम भाव के स्वामी है। इतने सारे ग्रहों का स्वामित्व तीसरे घर में और उसमें अष्टम के स्वामी यानी कि लग्न के स्वामी शुक्र भी हैं। अचानक से कुछ बहुत बड़े चेंजेस इस महीने आपके जीवन में आ सकते हैं जो आपके जीवन को पॉजिटिव डायरेक्शन में ही लेके जाएंगे। ध्यान ये देना है कि मंगल यहाँ पर आ, विश्वास और अति आत्मविश्वास देते हैं, लेकिन बुध का यहाँ पे होना मंगल के साथ ही होती है और शुक्र के साथ ही होती, व्यक्ति को अति उत्साहित कर देता है। तो अपने बोलने के तरीकों पर, अपने बॉडी लैंग्वेज पर, अपनी लैंग्वेज पर, अपने कार्य करने के तरीकों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ओवर एक्साइटमेंट के कारण प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ सकती है। बाकी ग्रहों की स्थिति पर नजर डालते हैं। केतु अब बारहवें में है, रहेंगे लंबे अरसे तक।
केतु कहीं ना कहीं बारहवें में आध्यात्मिक जो आपकी यात्रा है उसको और आगे बढ़ाएंगे, जो कहीं ना कहीं 2022 में यहाँ पर जैसे ही केतु आए थे स्टार्ट हो गई होगी। अब केतु कहीं ना कहीं अपना अपने स्थान में आ गए। केतु का बारहवां स्थान मोक्ष का स्थान होता है और यहाँ पे केतु जब आते हैं तो मोक्ष के एकदम प्रबल कारक बन जाते हैं। तो वो जो एक चेतना जागी थी अब उसकी यात्रा और आगे बढ़ेगी। ध्यान दीजिएगा सेहत का, अगर ऑलरेडी कोई दवाई खा रहे हैं, कोई ऐसा रोग है आपको जिसके कारण दवाई खानी पड़ती है, तो दवाई इस टाइम पर मिस मत कीजिएगा। लापरवाही यहाँ पर थोड़ी भारी पड़ सकती है। <clears throat> राहु छठे घर में अच्छा प्रभाव देते हैं। दसवें भाव पर प्रभाव रहेगा तो मे बी रिसेंटली आपके जॉब में, करियर में कुछ ना कुछ बदलाव आए होंगे। राहु छठे घर में व्यक्ति को थोड़ा डिप्लोमेटिक भी बनाते हैं कार्य क्षेत्र में, तो उसका भी लाभ आप उठा सकते हैं। शनि पंचम में बने रहेंगे, योग कारक है, पंचम में उनका होना अच्छा ही रिजल्ट देगा। आ, थोड़ी सी प्रॉब्लम कभी कभी होती है, दसवें से अष्टम में कोई बहुत स्ट्रांग ग्रह बैठ जाता है तो थोड़ा वर्क स्पेस में प्रोफाइल आपका या कार्य आपका थोड़ा अनस्टेबल हो जाता है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो ये महीना आपका अच्छा ही है, शुभ ही है। आ, विशेष प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से, थोड़ा एंटरटेनमेंट पर भी ध्यान दीजिएगा। कभी कभी हम इतना व्यस्त हो जाते हैं कि आ, अपनी रोज़मर्रा के जीवन से निकलना ही नहीं चाहते और वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। तो म्यूज़िक सुनना, मूवी देखना या जो भी चीज़ आपको किसी कला से जोड़े, किसी कलात्मक चीज़ से जोड़े, क्योंकि शुक्र है कलात्मक, तो अपने तत्व की चीज़ों से जुड़िए, अच्छा रहेगा। कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिएगा, अपने जीवन में क्या करना है, किस चीज़ पर ध्यान देना है, प्रायोरिटीज़ को इस महीने बहुत आपको इंपॉर्टेंस देनी है। फाइनेंशियल कोई भी बहुत बड़ा निर्णय मत लीजिएगा और कई कार्य आपके पूर्ण होंगे, इसलिए जहाँ पे भी लगता है कि हाँ ये कार्य पूर्ण हो जाता है तो वहाँ पे डिले मत कीजिएगा अपनी साइड से कि चलो अभी तो हो ही रहा है कल देख लेंगे। ये कल मत देखिएगा, जो दिख रहा है कि कार्य आज पूर्ण हो सकता है उसको आज में ही ख़त्म कर लीजिएगा। ज्ञान प्राप्ति के लिए और अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए भी महीना बहुत अच्छा है, बहुत श्रेष्ठ है। चलते हैं करियर की तरफ। दसवें भाव को देखेंगे। दसवें भाव पर मंगल की दृष्टि बनी रहेगी, आठवीं दृष्टि, और मंगल क्योंकि सप्तमेश है और धन स्थान के स्वामी है, यानी कि धन बढ़ने की संभावना है। सप्तमेश है यानी कि रिकग्निशन, पद प्राप्ति या सराहना आपकी एटलीस्ट हो सकती है। दशा अंतर्दशा बहुत अच्छी है तो प्रमोशन के योग भी बन जाते हैं। अच्छी चीज़ है कि सप दसवें से दसवें में यानी कि सप्तम भाव में गुरु हैं और गुरु अब मार्गी हो चुके हैं, तो जो थोड़ी सी उलझने या मे बी प्रमोशन रुकी हुई थी उसकी बातें जो आगे बढ़ने के लिए समय है वो जनवरी का महीना बहुत श्रेष्ठ है। तो कार्य क्षेत्र में तो अच्छा ही दिख रहा है। आ, इस महीने दसवें भाव पर सूर्य की दृष्टि भी आएगी जब सूर्य पंद्रह जनवरी को यहाँ पर आ जाएंगे चौथे भाव में। सूर्य आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी, अब देखिए कितना अच्छा योग बन रहा है आपके लिए।
धन स्थान के स्वामी मंगल और सूर्य जो लाभ स्थान के स्वामी है, सूर्य 15 जनवरी को यहाँ पर आ जाएंगे, तो उसके बाद दोनों ही आपके 10वें भाव को देखेंगे। तो करियर में, कार्य क्षेत्र में वृद्धि के लिए, आगे बढ़ने के लिए, धन प्राप्ति के लिए, धन बढ़ाने के लिए, एक्स्ट्रा इनकम अर्न करने के लिए महीना बहुत अच्छा है, बहुत श्रेष्ठ है। राहु ऑलरेडी प्रभाव डाल रहे हैं, तो रिसेंटली कुछ बदलाव भी आपके कार्यक्षेत्र में आए होंगे। तो ओवरऑल सब कुछ अच्छा दिख रहा है। बस एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, 10वें से अष्टम में शनि है, थोड़ा सा कार्य जो भी आप करते हैं उसमें एक स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, यानी कि कुछ ना कुछ बदलता रहेगा, तो उसके हिसाब से अपने आप को बदल लीजिएगा। अदरवाइज तो महीना अच्छा है। विशेष प्रेडिक्शन मेरी तरफ से अच्छा दिख रहा है सब कुछ। आ, बीच के भाग में महीने के कोई ऐसा काम आपको मिल सकता है जो आप नहीं ढंग से कर पाएंगे, तो उसको हैंडल ढंग से कर लीजिएगा उस चीज़ को, उस सिचुएशन को। अदरवाइज अच्छा है। धन बढ़ता हुआ दिख रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ आती हुई दिख रही हैं। इसके साथ ही आ, अपने पूरे कार्य क्षेत्र को एक बहुत बैलेंस स्ट्रक्चर्ड वे में आगे बढ़ाने के लिए महीना बहुत अच्छा है। आपको इस महीने कोई नई अपॉर्चुनिटी करियर में वृद्धि के लिए भी और पैसे की वृद्धि के लिए भी मिल सकती है। हो सकता है कोई नया रोल आपको ऑफर हो जाए, हो सकता है इवन कोई एकदम अलग ही प्रोफाइल आपको दे दिया जाए। तो इन सब चीज़ों के लिए तैयार रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ओवरऑल तो ठीक है सा महीना। फाइनेंस सेक्टर, कुछ आर्टिस्टिक फील्ड में है, एजुकेशन सेक्टर, कम्युनिकेशन सेक्टर, इनसे जुड़ा कार्य करते हैं तो ये महीना ओवरऑल तो आपके लिए शुभता दिखा रहा है। बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के लिए भी महीना कहीं ना कहीं अच्छा दिख रहा है, श्रेष्ठ दिख रहा है। आ, सबसे पहले बात करते हैं सप्तम भाव की। गुरु है यहाँ पर और गुरु मार्गी हो गए हैं और गुरु आपके लिए सप्तम से नवम के स्वामी हैं, यानी कि महीना भाग्य का भी साथ बिजनेस में मिलेगा आपको। और क्योंकि गुरु तीसरे घर के स्वामी हैं, यानी कि जो कार्य अटक रहे थे वो भी पूर्ण होंगे। शुभता पूर्ण ही ये महीना पूरा आपका बिजनेस के संदर्भ में दिख रहा है। बस ध्यान ये दीजिएगा, गुरु यानी कि बृहस्पति आपके छठे घर के स्वामी भी हैं, जो सप्तम से सप्तम से बारहवां स्थान है, यानी कि खर्चे थोड़े से बढ़ेंगे। लेकिन एक अच्छी चीज़ ये है कि राहु का प्रभाव भी बृहस्पति या बृहस्पति राहु पर बृहस्पति का प्रभाव भी रहेगा। तो क्योंकि ये इंटरलिंक्ड है, क्योंकि राहु इस समय बृहस्पति की राशि में है और मैं बता चुका हूँ कि राहु और केतु ऐसे ग्रह हैं कि जिस ग्रह की राशि में बैठते हैं उसका भी कुछ ना कुछ वो कारकत्व ले लेते हैं। तो राहु और गुरु का कनेक्शन अभी भी है। तो विदेश से संबंधित अगर आप कुछ काम करना चाहते हैं, ऑलरेडी करते हैं, तो उसमें आपको इस महीने लाभ प्राप्त हो सकता है। शनि की दृष्टि भी सप्तम भाव पर बनी रहेगी और शनि योग कारक है। और अब क्योंकि गुरु मार्गी हो गए हैं तो अरसे से जो आपके कार्य अटक रहे थे, जो कार्य डिले हो रहे थे, पैसा अटक रहा था, पेमेंट अटक रही थी, काम में कुछ बाधाएं आ जाती थी, इस महीने से वो बनना शुरू हो जाएंगी।
विशेष प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, लेजीनेस मत रहिएगा रखिएगा, वो आपके बिजनेस पर बहुत भारी पड़ेगी। नया सीखने का कुछ कोशिश कीजिएगा, साहस दिखाना पड़ेगा, चेंजेस बहुत आ सकते हैं। आ, अपने गुडविल पर काम कीजिएगा, बिजनेस की बहुत इंपॉर्टेंट है, और पेशेंस भी इस महीने दिखाना पड़ेगा। अपने बिजनेस की बेसिक अंडरस्टैंडिंग पर काम करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे तो आपके लिए और भी अच्छा, और भी विशेष, और भी शुभ रहेगा। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की तरफ। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। शुरुआती दस दिन बहुत अच्छे हैं, बीच के दस दिन बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, यहाँ पर अवॉइड कीजिएगा। और जो अंतिम दस दिन है ये भी ठीक ठाक है, अगर किसी के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इनकम की बात करते हैं, मैं बता ही चुका हूँ ऑलरेडी कि शुक्र पहले तो धनस्थान में होंगे, आ, उसके बाद आपके जो लाभेश हैं वो भी केंद्र भाव में आ जाएंगे, और शुक्र पहले वो धनस्थान में रहेंगे, उसके बाद वो धनस्थान के स्वामी यानी कि मंगल के साथ युति बना लेंगे। तो ये महीना कहीं ना कहीं धन प्राप्ति के लिए अच्छा है। ध्यान ये देना है क्योंकि तीसरा भाव एक्टिव है तो मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन ये है कि धन प्राप्ति के लिए जो भी मेहनत करेंगे वो इस महीने रंग लाएगी, तो अच्छा महीना है। खर्चों की बात करें, देखिए आपके जो व्यय स्थान है उसके स्वामी बुध पहले धन स्थान में रहेंगे, यानी कि खर्चे तो थोड़े बढ़ेंगे, फिर तीसरे भाव में भी आ जाएंगे। क्या क्या खर्चे हो सकते हैं? दवाइयों पर बहुत खर्चा होगा, वो आपके लिए हो, आपके घर में किसी सदस्य के लिए हो। आ, घर के सदस्यों पर अत्यधिक खर्चा इस महीने होता हुआ दिख रहा है, उनकी ज़रूरतों पर, उनकी डिमांड्स पर, सरकारी कार्यों पर खर्चा हो सकता है। आ, इसके आ, साथ ही किसी डिजिटल इक्विपमेंट पर या किसी मशीनरी पर या किसी जैसे फ़ोन आदि हो गया या टेलीविज़न हो गया, कुछ भी इक्विपमेंट्स वगैरह जहाँ पर इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स हो गए, तो उन पर इस महीने थोड़ा खर्चा अत्यधिक हो सकता है। बात करते हैं लव एंड रिलेशनशिप की। आ, सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। संभावना है, पूरी संभावना है कि इस महीने आ, बातचीत बढ़ सकती है, बन सकती है। किसी के थ्रू होगा ये, डायरेक्टली मत ट्राई कीजिएगा, कोई म्यूचुअल फ्रेंड आदि है आ, उनके थ्रू बातचीत स्टार्ट हो सकती है। नए रिलेशनशिप की संभावना बहुत ज़्यादा नहीं है। अब बात करते हैं उनकी जो रिलेशनशिप है, देखिए पंचम में शनि है जो रिलेशनशिप के लिए उतने अच्छे नहीं माने जाते। अच्छी चीज़ यह है कि अब शनि को ऑलमोस्ट एक साल हो गया है, सत्रह जनवरी को एक साल हो जाएगा आपके पंचम भाव में, तो अब जो उनका नकारात्मक प्रभाव है धीरे धीरे कर कर कम होगा। तो अगर रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो धीरे धीरे करके इस महीने से कम होना शुरू होंगी। और शुक्र मंगल के साथ आ जाएंगे जो फिजिकल इंटीमेसी में बढ़ोतरी करते हैं, और ये काम त्रिकोण भी है, यानी कि एक अट्रैक्शन फिजिकल लेवल पर बढ़ेगा और उसके कारण आप दोनों के बीच में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो दूर होंगी। तो धीरे धीरे कर कर चीज़ें एक व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ेगी। रिलेशनशिप में धीरे धीरे कर कर एक ऑर्गेनाइज्ड वे में आप आगे बढ़ते हुए इस महीने दिख रहे हैं। विशेष प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, छोटी और सिंपल चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा, उसमें अपने जीवन को आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिएगा।
थोड़ा एंटरटेनमेंट, थोड़ा हंसी मजाक, माहौल को लाइट रखिएगा। एक मैच्योरिटी आपको लानी पड़ेगी अपने रिलेशनशिप में, बहुत अनिवार्य है वो। और एक पूर्णता का भाव भी रखना पड़ेगा, यानी कि जब कोई बात होती है तो उसको आधा अधूरा छोड़िएगा मत। आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं लगना चाहिए कि हाँ, आपकी तरफ से भी कमिटमेंट पूरा है, या कहीं ना कहीं आप भी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहते हैं। इस बात को लेकर कहीं पे भी एक शंका नहीं होनी चाहिए आपकी तरफ से आपके पार्टनर के लिए। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ओवरऑल ठीक ठाक है महीना रिलेशनशिप के लिए। चलते हैं वैवाहिक जीवन की तरफ। आपके सप्तम में गुरु हैं, मार्गी हो गए हैं, तो जो प्रॉब्लम्स आ रही थी वो दूर होना शुरू होंगी। ध्यान ये दीजिएगा कि गुरु हैं वो छठे घर के भी स्वामी हैं जो सप्तम से बारहवां है, यानी कि लड़ाई झगड़े चलते रहेंगे। शनि की दृष्टि भी है और शनि की दृष्टि उनकी नीच की राशि पर है। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम आ रही थी तो उनका धीरे धीरे कर कर निवारण इस महीने से स्टार्ट होगा। एकमात्र चीज़ इसके लिए जो जिसका कारण बनती है वो यही है कि गुरु मार्गी हो जाएंगे, और गुरु कहीं ना कहीं चीज़ों को ठीक करने वाले हैं। गुरु हमेशा एक ब्लेसिंग होती है। तो गुरु का यहाँ पे प्रभाव होना, यानी कि जो मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही थी वो धीरे धीरे करके इस महीने ठीक होंगी। सूर्य का यहाँ पर आ जाना कहीं ना कहीं थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। पंद्रह जनवरी के बाद ईगो क्लैशेस काफ़ी हो सकते हैं, लेकिन पुनः शुक्र का जब यहाँ पे आना होगा अट्ठारह जनवरी को, तो एक आकर्षण, एक अट्रैक्शन, एक लाइकेबिलिटी लाइफ पार्टनर्स के बीच में बढ़ती है। उसके कारण जो प्रॉब्लम्स आ रही थी वो पुनः थोड़ा ठीक होना शुरू हो जाएगी। नेगेटिव महीना नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ ये भी मत समझिएगा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन एक ऑर्गेनाइज्ड वे में अगर आप आगे बढ़ेंगे तो मैरिड लाइफ में कई चीज़ों को ठीक इस महीने किया जा सकता है। आपके लाइफ पार्टनर की तबीयत थोड़ी इस महीने बिगड़ सकती है। विशेष प्रेडिक्शंस, आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है महीना आपके वैवाहिक जीवन को आगे लेकर जाएगा। पुरानी चीज़ों को ज़्यादा सामने मत लाइएगा, यानी कि पुरानी गलतियों को, पुरानी बातों को, उनको ज़्यादा डिस्कस मत कीजिएगा। सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स बिल्कुल मत दिखाएगा, वो इस महीने बहुत तंग करेगा आपको। और इसके साथ ही आ, अपने इन लॉज का भी इन्वॉल्वमेंट थोड़ा कम ही रखिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उनसे थोड़ा बातचीत कर सकते हैं, उनको इन्वॉल्वमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज थोड़ा सा ये महीना ऐसा है कि अपने इन लॉज से दूर ही बिताएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा के लिए, लेकिन कुछ कुछ समय होता है कि बाहरी तत्वों का, खैर बाहरी तो नहीं कह सकते, फैमिली का हिस्सा होते हैं वो, लेकिन कुछ कुछ ऐसा टाइम आता है जहाँ पे इन लॉ से दूर रहना चाहिए। और ये महीना आपका वो हो सकता है जहाँ पर इन लॉ से थोड़ी दूरी आपके लिए सेहतमंद रहेगी, आपकी मैरिड लाइफ के लिए अच्छी रहेगी। ओवरऑल ठीक ठाक सा महीना वैवाहिक जीवन के लिए। चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ, एग्जाम से शुरू करेंगे। शुरुआती दस दिन बहुत अच्छे हैं, बीच के दस दिन अच्छे नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपका अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रहेगा, मन को नियंत्रित नहीं रख पाएंगे। और अंतिम जो दस दिन है बहुत श्रेष्ठ है।
पंचम में शनि बने रहे हैं और शनि योग कारक हैं और उनकी अपनी राशि है, यानी कि ये महीना स्टूडेंट्स के लिए अच्छा ही रहेगा। इसके साथ ही बुध भी मार्गी हो जाएंगे शुरुआती भाग में ही आ, महीने के, और उसके बाद वो आ, आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे, मंगल और सूर्य के साथ उनकी युति हो जाएगी। तो ओवरऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए महीना अच्छा है। शुक्र की युति पहले सात दिन भी रहेगी और उसके बाद अट्ठारह जनवरी से भी रहेगी, और शुक्र क्योंकि लग्नेश है और बुध कारक हैं स्टूडेंट्स के, तो यानी कि ये महीना स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाला है। विशेष प्रेडिक्शंस, इमोशनल हेल्थ पर ध्यान दीजिएगा, अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल कीजिएगा, ज्ञान वृद्धि पर ध्यान दीजिएगा, सात्विकता अपने अंदर रखिएगा और जितना बैलेंस रहेंगे अपने रखेंगे अपने आप को, उतना आपके लिए महीना अच्छा जाएगा। बात करते हैं सेहत की। आ, सेहत के हिसाब से देखिए अच्छी चीज़ ये है कि गुरु की दृष्टि पड़ रही थी और वक्री थी, यानी कि सितंबर से लेकर दिसंबर तक थोड़ी प्रॉब्लम रही होगी। आ, और दिसंबर के अंत में शुक्र जो लग्नेश हैं उनकी बुध के साथ युति हो गई, जो तो पतित ग्रह हो गए थे, यानी कि वो पिछली राशि में गिर गए थे, इसलिए उनको पतित ग्रह कहते हैं। तो दिसंबर के अंत से जनवरी के शुरुआती भाग तक का समय थोड़ा कष्टकारी रह सकता है, उसके बाद चीज़ें ठीक होंगी। क्या क्या तंग करेगा? इन्फ्लेमेशन, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स, गले के रोग, बीपी की प्रॉब्लम और नसों के रोग, ये प्रमुखतः तंग करेंगे। जो शुरुआती दस दिन है यहाँ पे आंखों की प्रॉब्लम, डायबिटीज़ जिनको है दिक्कत होगी और जोड़ों का दर्द तंग करेगा। बीच के दस दिन में आपको स्लीप डिसऑर्डर, एंग्जाइटी, जिनको कोई मानसिक विकार है उनको दिक्कत परेशानी हो सकती है, और वायु रोग बहुत तंग करेंगे। और जो अंतिम दस दिन है यहाँ पर नसों के रोग, स्लीप डिसऑर्डर्स, वाटर रिटेंशन और दांतों के रोग तंग करेंगे। उपाय की बात करते हैं, दुर्गा माता और लक्ष्मी जी को दो दो घी के दिए अर्पण करने हैं, खीर का भोग लगाना है, दुर्गा माता की दो बार आरती करनी है और ओम लक्ष्मयै नमः या फिर जो भी आपको लक्ष्मी जी का मंत्र आता है, ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि इसमें बहुत लोग गलतियां करते हैं जो इसके उच्चारण है, तो अगर आपको लक्ष्मी जी का कोई और मंत्र आता है तो उसका भी उच्चारण ढंग से कर सकते हैं एक सौ आठ बार। ये उपाय आप कर लेंगे तो आपके लिए ये जो महीना है वो कहीं ना कहीं अच्छा जाएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम।